नमस्कार जनुर्पा सुपरफास्ट में आपका स्वागत है मैं हूँ एमेंदर संग्य निजट डालते हैं आज की सुर्खें पर प्ये मोदी आज बिहार को 294 करोल की योजनाओं को सौगात देंगे ये सभी योजनाए मतस्ट पसपालन और क्रसी विवाक से जुड़ी हुई हैं इस मौके पर प्ये मोदी प्रदान मंतली मतस्ट संपदा योजना का सुवारम भी करेंगे साथ ही किसानों के लिए एक समगर नस्थ योजना बाजार और सुचना संबंदी इगोपाला एप को भी लांच करेंगे मोदी ने सलकों पर खाने पीने का वेवसाय करने वाले स्टीट फूड वेंडर के लिए नई योजना का एलान किया है पियम मोदी ने कहा है कि स्टीट फूड वेंडर्स के लिए ऑनलाइन प्लेटफर्म तयार किया जा रहा है जहां बड़े-बड़े रेस्टोरेंट की तरह ही ये वेंडर्स छोटे-चोटे गराकों को अपने खाने पीने वाले सामान की ऑनलाइन डिलिवरी कर सकेंगे राफेल लडाकु विमान बिद्वत रूप से आज भारती बाउसेना के बेड़े में सामिल हो गया है इसी उपलक्ष में अमबाला एर्थफोर्स इस्टेशन में कारिकरम रखा गया है कारिकरम में रच्छा मंतरी राजना सिंग और उनके साथ फ्रांस के रच्छा मंतरी फ्लोरेंस पारली भी मौजूद है कारिकरम के चलते अमबाला एर्थफोर्स इस्टेशन के साथ साथ आसपास के एरिया की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है सीमा परजारी तनाओं के बीच मासकों में भारत और चीन के विदेश मंतरियों के बीच आज एहम बैटक होने वाली है दोनों देश राजनाइक और सेन मादमों के जरिये विवाद को सुल्याने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन चीन की कायराना हरकत सांती बहाल होने की प्रिक्रिया पर पानी फेर रही है दोनों ने ताओं की ये मुलाकात संगाई सहयोग संक्टन की बैटक से हटकर हो रही है सीमा परजारी गतिरोत के बीच चीन की मीडिया वीडियो जारी कर भारत को गीदर भवकी दे रही है दूसरी और रेजांग लाके भारतिय सेनिक भी हर इस्टिती का सामना करने के लिए मुस्तेद हैं अख़वार के संपादग ने चीन की सेना के इताब्यास का वीडियो शेयर करते हुए कहा है कि भारत को उकसाने की कारवाई बंद कर देनी चाहिए उन्होंने कहा कि अगर नहीं माने तो चीन भारत को हरा देगा पैंगों की लाके में भारती सेना ने रणनितिक रूप से अहम पाड़ियां एबं इस्थानों पर अपनी उपस्तिती दर्ज कराने की प्रिक्रियातियोज कर दी है इसके पीछे असल मकसद चीन को उची पाड़ियों पर काबिज होने से रोकना है सेना को आसंका है कि हाली में उसने जिस प्रकार से उत्री पैंगों की पाड़ियों में मोर्चा बंदी की है वैसे ही कोशिस चीन अन्चोटियों पर भी कर सकता है स्टीडियस मिपिन रावद ने देश की रच्छा सारवजनिक शेत्र के उपकर्मों और आडिनेंस फैक्टरियों को अपनी कार संसकती में सुधार लाने की जरूरत है उन्होंने कहा कि गुलवत्ता पर विसेस ध्यान देने की आप सकता है डिफेंस एक्स्पोर्ट्स पर आयोजीत एक सम्मेलन में उन्होंने कहा कि देश के रच्छा खर्च के वित्रन पर कड़ी नजर रखने की जरूरत है उन्होंने कहा कि राम मंदिर तक आवा गवन के लिए हाईवे से तीन कारीडोर का निर्माण किया जाएगा आज मित्ता के साथ प्रभुराम की नगरी को आध्यात मित्ता की छांकी से सजाए जाएगा 14 सितमबर से शुरू और संसित के मांसूं सत्र को लेकर तयारियां तेज हो गई है राज सभा के सभापती और उप्राश्टपती हम बजिकईया नाईदू ने मांसूं सत्र के लिए की जा रही سारी विशेष तयारियों का जाएजा लिया इस दोरान उन्होंने सवापती की कुर्शी पर बैट कर सत्र संचालन की गद्विदियों की जाच की माक सेशन के दोरान एक चेमबर से दूसरे चेमबर में आडियो और वीडियो स्टेगनल के ट्रांसमिसन की भी जाच की गई ड्रक्स मामले में गरफतार रिया और उनके 22 सोवी की जमाना तरजी पर आज मुंबई के स्टेशन कोर्ट में सुनवाई होगी उन्हें वुदवार को NCB के लॉक अप से भाय खला जेल में सिप्ट किया गया था आपको बता दें के रिया को NCB ने मंगलवार को गरफतार किया था निचली आदालत ने जमानत याज का खारीज करते हुए 14 दिनों की नियाएक हिरासत में भेज दिया था अब नेत्री कंगना रनोत की गहर मवजूदगी में बीमसी ने उनके ओपिस में हुए कतित अबद रिर्माल को गिरा दिया है बारी सुरक्षा की बिश कंगना मुंबई पहुची और अपने ओपिस गई उन्होंने बीमसी द्वारा जारी की गई कारवाई का वीडियो सोसल मीडिया पर सेयर किया है जिसके बाद लोगोंने बीमसी और महराश्टरकार के खिलाप प्रदस्ण किया इस दोरान बीमसी ने कंगना को होम करेंटीन में छूट दी है कंगना रनोत के ओपिस पर BMC की कारवाई पर हाई कोट ने तलक टिपड़ी की है कोट ने कहा कि BMC अचानक नीन से जागी और नोटिस जारी कर दिया वो भी तब जब वो राज से बाहर थी इतनी तेजी बाकी अबय निर्मालाओं पर दिखाते तो मुंबई कुछ और ही होता कोट ने कहा कि BMC ने जो कुछ भी किया है उसके पीछे दुर्भावना है और ये काम निंदनी है जिस तरह से BMC ने निर्माल को ढ़ाने का काम किया वो उसके पीछे अच्छी नियत नहीं नजरा रही है केंद्री बित्यमंत्री निर्माला सीता रवन ने अर्थववस्ता को भारने पर बैंकों को सलाह दी है निर्माला ने कहा कि अर्थववस्ता को भारने के लिए बैंकों को उत्प्रेरक की भूंका में आना होगा इसके साथ ही कुरोना संकट के माहोल में अर्थिवर्वस्ता में तेजी लाने के लिए बैंकों को अपने ग्राहकों की हर नवज पहचान कर उनको आर्थिक मदद देनी होगी गांग्रेसमा सची प्रेंका गांधी ने कहा कि रोजगार की लड़ाई की लड़ रहे उवाओं का सभी को साथ देना चाहिए उन्होंने कहा कि इस देश का उवाँ अपनी आबाज सुनाना चाहता है अपनी रुकी हुई भरतियों परिक्षाओं की तितियों निक्तियों एबं नई नवकरियों को लेकर इवाँ अपनी आबाज उठाना चाहरा है प्रेंका ने कहा है कि आज हम सब को इवाओं की रोजगार की लड़ाई में उनका साथ देने की जरूरत है तक्षणी कस्मीर के अनंतनाग में सेना ने रेडियो रापता 90.8 दिल से दिल तक की शुरूआत की है सेना के कमांडर आरार ब्रिगेडियर विजय महादेवन ने कहा है कि ये अनंतनाग में एक आतियासिक पल है उन्होंने का कि ये रेडियो इस्टेशन लोगों का है और लोगों के लिए है ये इस्टेशन सुवज 6 वजे से राद 10 वजे तक कारिकरम पेस करेगा वोई सेना के इस प्रियास की इस थानिये इवाउने सरहना की है बिलू और पिंक लाइन के बाद आज से वाइलेट रेड और ग्रीन लाइन मैट्रो की भी शुरूआत हो गई है वाइलेट लाइन पर सुवज 7 वजे पहली मैट्रो राजा नार सिंग इस्टेशन बल्लबगर से दिल्ली के कस्मीरी गेट मैट्रो इस्टेशन के लिए रवान कन दाखिल किया राष्ट्य जंतांत्री गठवंदन ने हरिवंस सिंग को साजा उमीदवार के तोर पर मैदान में उतारा है हाला कि विपक्ष ने अपतक अपने उमीदवार के नाम का आयलान नहीं किया है आपको बता दें कि हरिवंस का 17 सितंबर को कारकाल खात्म हो रहा है राष्ट्य गांधी ने कोरोना संकट में मोधी सरकार दोरा लगाएगे लोकडाउन पर बड़ा दावा किया है राष्ट्य ने कहा है कि केंद सरकार ने अचानक देश की जंता पर लोकडाउन थोपा था इस देश के इवाओं के भविस और गरीवों के रोजगार पर हमला ह हुआ है इसके अलावा सरकार ने लोकडाउन से असंग ठित अर्थ वस्ता को बर बाद किया है तर्युक्तराष्ट ने करिभी वहमरी और संगर्स बढ़ने के असंका जताई है उन्होंने सचेत किया है कि करोना मामारी ने बैस्विक बैद भाओ और अन्नमानवा दिकार उन जिसमें मामले सामने आये हैं, जबकि 1172 लोगों की जान जा चुकी है, देश में करोना संक्रिम्नों की कुल संक्या 44,22,000 के पार पहुंच चुके हैं, जबकि अभी तक कुल 75,22 लोग काल के गाल में समा चुके हैं, आपको बता दे कि 2 सितंबर से हर दिन 1000 से जादा लोगों की जान जा रही है, जिसमें 2 करोड से जादा मरीश्टीक हो चुके हैं, जबकि अभी तक 9 लाग से जादा लोगों की जान जा चुकी है, वह बीते 24 गंटे में संक्रमर से 2,214 से जादा मामले सामने आये हैं, टोप 10 प्रभावी देसों में सबसे जादा रेकबरी रेट करने के लिए बीजेपी आ गया ही है शुत्रों ने बताया कि ग्रेमिंट्री अमिशा ने लजेपी प्रमुक्चरासवान से बात की है ये भी का जा रहा है कि अमिशा और चिराक पासवान की मुलाकात भी हो सकती है ये मुलाकात 14 सितंबर से पहले हो सकती है विदान में सीट शेरिंग फार्मूले पर बातचीत होने की संबावना है अंग्रेश की वश्च नेताय अंबीर अप्पा मोईली ने पूर प्यमनों सिंग और पीविने सिंभा राव को भारत रद्म देने की मांग की है उन्होंने का है कि सिंग और राव दोनों देश के सर्भोच नागरी समान पाने के हकदार हैं उन्होंने काए कि आर्थिक सर्भोचे पर राव और सिंग का योगदान बहुत महत्पूर है दोनों ने दावने मिलकर देश को पूरी इस्तिती से बाहर निकाला था और अर्थ व्योस्ता में जान फूंकी थी कोरोना महमारी और लागडाउन से रेलिवे की कमाई पर बुरा असर पड़ रहा है रेलिवे के माल डुलाई से होने वाले राजस में भी कमी आई है रेलिवे को महमारी के प्रभाव से निकालने में नव महिने से अधिका समय लग सकता है एक सर्वे के अनुसार वर्स 2019 से 24 क के बीच रेलिवे का अनुमानित वारसिक प्रदिदर 10 से 12 प्रसत के बीच रह सकती है कोरोना के चलते रेलिवे की चल रही कुछ और नई परियोजनाओं में देरी हो सकती है अमेरिका में कोरोना को लेकर राश्टपती ट्रंप अपने विवादित बयानों को लेकर काफी सुर्कियों में रहे हैं इस पर वाइट हाउस ने सपाई देते हुए कहा है कि राश्टपती ट्रंप ने कभी भी जानबूच कर कोरोना के बारे में स्चारब जनी रूप से लोगों को गुमराह नहीं किया है वाइट हाउस ने कहा है कि ट्रंप ने वाइरस को लेकर हैले डर को दूर करने का प्रियास किया है और उन्होंने जनता से इस संकट की स्थिती में घवराने से बचने को कहा है पंजाब सरकार ने 30 सितंबर तक राज के सभी 160 निजमों में अब सिर्फ रविवार को लोगडाउन रखने का फैसला किया है मुकमंत्रिया मरिंदर सिंग ने राज में कोरोना के हालात की समिक्षा बैटक की इसके बाद लोगडाउन की कई पाबंदियों में धील दी है वहीं अब रात साड़े 9 वजे से सुवए 5 वजे तक सभी गयर जरूरी कामकाज बंद रहेंगे स्वीए देख्ष सर्च्पवार ने सीम अब दो ठाकरे से उनके सरकारी आबास पर मुलाकात की दोनों ने ताओं के बीच करीब 50 मिन तक बात चीज चली इसमें सुप्रीम कोर्ट दोरा सिख्षा और नोकरियों में महराठाओं को आरक्षण देने पर रोग समंदी मामले में चर्चा हुई दरसल कोर्ट ने महराष्ट का 2018 आरक्षण कानून पर बिगत दिनों रोग लगा दी थी काता के मायपुर में इसकान का बैसी मुख्यालाई चंद्रोदय मंदीर अब खोल दिया गया है इसकान मंदीर के प्रवक्ता सुप्रत दास ने बताया कि मंदीर को धरमल स्क्रीन करने के बाद सुवे नोवजे से स्रत धालू के लिए खोल दिया गया है अब मंदिर में आने वाले सरतालू कोरोना प्रोटोकॉल के तहत ही चंदरोदय मंदिर में दर्शन और पूजा कर सकेंगे अमेरिका की निजी इकपुटी निवेसक फर्म सिल्वर लेक पार्टनर्स ने मोके संबानी की रिलाइंस इंडर्श्टी लिम्टीर की इस्टेदारी खरीदने का अईलान किया है वो एक घुद्रा कारोबार करने वारी रिलाइंस रिटेल वेंचर्स की पचातर सो करोड रुपए में दर्शन साथ पांच पीजती इस्टेदारी बेचने का फैसला लिया है इसके लिए दोनों कमपनियों में वारता सुरू हो गई है सुप्रिम कोर्ट ने तेरे सितंबर को होने वाली राश्टिये पातरता सहे प्रिवेस परिक्षा रद करने की मांग खारिज कर दी है सुप्रिम कोर्ट ने परिक्षा इस्टगन के लिए लगाए गई गई सभी आजकाओं पर एक साथ सुनवाई की इस दोरान दायरे अचकाओं का एक साथ निप्टारा करते हुए सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि परिक्षा के आयोजन पर रोक लगाने का अब समय नहीं प्लाजमा थेरेपी को लेकर आईसी एमार ने अपनी स्टडी में बड़ा खुलासा किया है उन्होंने काया कि प्लाजमा थेरेपी से मौत का खत्रा नहीं टलता है आईसी एमार दोरा की गई रिसर्च में 28 दिनों के भीतर ट्रायल में प्लाजमा ट्रीटमेंट और नारमल इलाज में कोई अंतर नहीं मिला रिसर्च में खा गया है कि कोड़ना के गंभिर मरीजों के इलाज में ये थेरेपी कारगर नहीं है प्रिया गराज से वाचपा सांसर इता वहुना जोसी को गुरुगुराम इस्टित मेंटा अस्पटाल में बढ़ती कराया गया है इसी कारण सांसद ने अपने स्थानांतरण की इच्छा जताई थी प्रमिलानों की दिर्मुख ने पार्टी प्रमुख स्टालिन की अदेख्षता में जर्नल काउंसलिंग की बैठक की बैठक में राष्टी सिक्छा नीती और पर्यावरण समेथ दूसरे अनमुद्धों पर केंद्र को आणे हाथ लिया है एंक ए स्टाली ने केंद्र से राष्टी सिक्छा नीती को लागू करने की माँग की है साथी पर्याबरन प्रभाव आकरन मसाधे को लेकर चारी अधी सूचना को बापस लेने का अगरह गिया है रेलवे ने 80 नही पैसेंजर ट्रेनों को 12 सितंबर से चलाने का अईलान कर दिया है रेलवे आज आधी राज से इन ट्रेनों में टिकट बुकिंग की शुरुआत करेगा वहीं इन्डियन रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष बीके आदम ने कहा है कि पैसेंजर ट्रेन ने पहले से चल लही 230 स्पेसल ट्रेनों से अलग होंगी इन पैसेंजर ट्रेनों का संचालन 12 सितंबर की सुबए 10 बजे से सुलू होगा कई दुनों की गिरावट के बाद सेंसेक्स में 270 अंकों की तेजी आई है सेंसेक्स 38,473 अंक पर पहुँच गया है इसी तरह निफ्टी में भी 24 अंकों की तेजी के साथ 11,351 अंक पर पहुँच गया इंट सहिंट बैंक का सेर करीव 3 पर सपड़ गया है बजाज SPI रिलाइंस और अल्टा टेक सीमेंट के सेर भी लाब में रहे है राजस्तान सरकार के खिलाब बाजपाज जन अभिहन चलाएगी प्रदेश सद्धिक सतीद कुलिया ने कहा है कि कांग्रेस की जन मिरोधी नीतियों के खिलाब 10 सितंबर को बाजपाज सभी जिला मुक्यालेओं पर डियम को गयापन संपेगी उन्होंने बताया कि बाजपाज संपूर किसान कर्ज माफी चार महीने की बिजली बिल माफी बड़ी हुई बिजली दरें बापस करने सईथ बिविल मागों को लेकर गयापन देगी दिली में करोना संक्रमन के बढ़ते मामलों पर अर्विंद केजरिवाल ने बयान दिया है उन्होंने काए कि लोगों को डरने की जरूरत नहीं है जाच बढ़ रही है इसलिए ये मामले बढ़ रहे हैं केजरिवाल की प्रतकरिया दिली में बुद्वार को 4,049 नहीं मामले सामने आने पर आई है एक दिन में ये संक्रमन के यहां मिले सरवादिक मामले हैं गेरल सही दक्षिल भारत के कई हिस्सों में बुद्वार को भारी बारिस हुई केंद्री मंत्री उपेंद्र कुस्वा ने पीम मोधी को पत्र लिखा है उन्होंने सरकार से मांग किया है कि मेडिकल कालेजों में दाखिला के लिए ओभी सी विध्यारतियों को आरक्षण दिया जाए केंद्री मंत्री इस्मरती रानी ने महिलाओं और बच्चों की तसकरी को बड़ी समस्या बताया है उन्होंने काए कि इस मामले में सरकार कड़ा कानून बनाने के लिए संसद में विध्यक बेश करेगी इरानी ने बच्चों का आर्थिक सोसन विषय परसंत्र को संबोदित करते हुए ये बाते कहीं इंद्री मंत्री गटकरी ने काए कि एमेस एमी शेत्र में पांच करोड अत्रिक द्रोजगार सुज़ करने का लक्ष रखा गया है ये लक्ष पांच साल में पूरा कर लिया जाएगा गटकरी ने काए कि जीडिपी में एमेस एमी के योगदान को 30 प्रत्स से बढ़ा कर 50 भीज़दी किया जाएगा एमेस एमी शेत्र में फिलाल करीब 11 करोड लोग काम कर रहे हैं योगी ने पैटन को विध्यांचल मंडल के विकास की कुझी बताया योगी ने सरकारी आवास से विध्यांचल मंडल के विकास कारों की समिक्षा की मुखमंत्री ने काए कि बिंद छेत्र हर घर नल योजना के लिए 6000 करोल रुपए की विवस्ता की गई है योगी ने काये कि भधोही में निर्मित एक्सपो माट को जल्द संचालित कर कालीन के निर्यात को बढ़ावा दिया जाएगा देश भर में कांगरेस समयत पूरे विपक्ष ने वुदबार रात 9 बजे लाइट ने बंद करके लाल टेन और मौमत्ती जलाई सभी पार्टियों ने देश और प्रदेश में बरती में रोजगारी के परती ब्रोज जताया राहूल गांदी ने काये कि मोधि जी ने प्रती एक वर्स दो करोड़ी उबाओं को रोजगार देने का बादा किया था उसे प्रदान मंतिरी ने पूरा नहीं किया अधीर इंजन चौधरी को कांग्रेस ने पस्चिम बंगाल का द्यक्ष निउत किया है पार्टी मासचीप केसी बेंडू गोपाल ने ये जानकारी दी उन्होंने का कि कांग्रेस सत्थिक सुन्या गांदी ने चौधरी को ये जिम्मेदारी सोपी है राजनीतिक जानकार चौधरी की निउक्ति को बंगाल विदान सवाचुनाओ से जोड़ कर देख रहे है दलाई लामा ने अमीर और गरीब के बीच खाई में कमी लाने की अपील की है दलाई लामा ने का है कि बच्चे हमारे बविस हैं हमें मानपता और गरीबों के बारे में सोचना होगा उन्होंने का कि कोरोना ने बच्चों और समाज के बीच तबकों को अधिक जोखी में डा प्रवासी कामगारों को 5 किलोग प्रती महारासन मिला क्या इससे एक प्रवासी और उसका परिवार गुजर कर सकता था मराठा आरक्षन पर सुप्रिव कोर की रोग पर महाराश्ट वाजबात देख्ष ने बयान दिया है चंदरकांथ पार्टी ने काया कि इसके लिए ठाकरे सरकार जिम्मेदार है ये मराठाओं के लिए काला दिन है पार्टी ने दावा किया है कि उद्व ठाकरे और एंसीपिय अधेक शरतपवार ने इस मामले पर ध्यान नहीं दिया सरकार ने आरक्षन को लेकर आदलात में ठीक से पहरी भी नहीं की देवेंद्र प्णवीश ने भी आरक्षन के बुद्व ठाकरे प्रनिसाना सादा उन्होंने काया कि सरकार आरक्षन को बरकरार रख सकती थी यदि उसने सभी को विश्वास में लेकर कदम उठाया होता ये सरकार इस मुद्वे को लेकर सुरू से ही गंभीर नहीं थी पड़नमीस ने काय कि भाजपा की लड़ाई के लिए मराठा समधाय के साथ खड़ी है और पार्टी उनके उत्थान के लिए सभी प्रयास करेगी ख़वरों का सिस्तला जारी रहेगा देखते रही है जनप्रबाद नमस्कार